नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे mukhtar ansari के बारे में। जो लोग Uttar Pradesh से हैं, स्पेशली पूर्वी Uttar Pradesh, वो लोग तो काफी अच्छे से जानते होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं ये काफी बड़ा gangster था और आगे चलकर ये एमएलए भी बन गया था। पांच बार, एक बार नहीं पांच बार ये एमएलए रह चुका है mukhtar ansari. और यहां पर क्या हुआ है कि कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर पंजाब और Uttar Pradesh जो सरकार है उन दोनों के बीच में एक केस चल रहा था। बेसिकली अभी क्या है कि mukhtar ansari पंजाब की जेल के अंदर बंद है, लेकिन यूपी सरकार चाहती है कि उसको यूपी ट्रांसफर किया जाए और इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट का कल फैसला आया, जहां पर दो हफ्ते के अंदर mukhtar ansari को पंजाब की जेल से हटाकर Uttar Pradesh की जेल में शिफ्ट करना पड़ेगा। तो ये पूरा मामला है क्या, क्योंकि ज्यादातर इनके क्राइम अगर आप देखोगे तो ये Uttar Pradesh के अंदर ही है। तो ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से वो पंजाब के अंदर बंद है, अ, Uttar Pradesh के अंदर किस तरह के केसेस हैं, इन सबको ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से मैं आपको समझाऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी का exam आने वाला है, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं 2021 के लिए, 22 के लिए, तो आप हमारे यूपीएससी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से जितने भी मटेरियल्स हैं, करंट, Static, सभी कुछ आपको एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। तो चलिए यहां पर एग्जैक्टली देखते हैं हुआ क्या है, what has happened, हम इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं। क्योंकि Uttar Pradesh सरकार के द्वारा एक प्लिया डाला गया था, रिक्वेस्ट डाला गया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर अंडर आर्टिकल 32। ये भी एक बहुत बड़ा मामला सामने आ गया है। आर्टिकल 32 अगर आपको पता हो तो फंडामेंटल राइट के अंदर आता है। यहां पर सिटीजन्स के पास हक होता है कि वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन यहां पर ऐसा देखने को मिला है कि Uttar Pradesh सरकार चली गई है आर्टिकल 32 के तहत। उसके बारे में मैं आपसे आगे डिस्कस करूंगा। लेकिन यहां पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर यह बोला गया Uttar Pradesh पुलिस के द्वारा कि ये जो पंजाब के अंदर mukhtar ansari बंद है पिछले दो ढाई वर्षों से, उसको यहां पर यूपी में ट्रांसफर किया जाए ताकि उसका जो केसेस पेंडिंग है, बहुत ही हीनियस क्राइम्स, रेप, अ, मर्डर, इस तरह की जो केसेस पेंडिंग है उसके केसेस को स्टार्ट किया जा सके। लेकिन पंजाब गवर्नमेंट ऐसा नहीं चाहती थी। पंजाब गवर्नमेंट का कुछ और कहना था, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पर अब क्या हुआ है, ये डिसीजन आने की वजह से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि दो हफ्ते के अंदर ट्रांसफर करना पड़ेगा, तो पंजाब के अंदर जो आम आदमी पार्टी है और जो शिरोमणि अकाली दल है, उन्होंने यहां पर एक प्रोब के लिए डिमांड किया है। उनका यह कहना है कि आखिर क्या कारण था कि पंजाब सरकार mukhtar ansari इतने बड़े gangster को ट्रांसफर नहीं कर रही थी। ऐसा यहां पर, अ, जो पार्टीज हैं, ऑपोजिशन पार्टीज, उनका कहना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि यूपी सरकार कौन से बेसिस पर, कौन से ग्राउंड्स के बेसिस पर ट्रांसफर चाहती थी। तो यहां पर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी को बेसिकली Uttar Pradesh ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर याचिका में यह कहा, Punjab government is shamelessly protecting, जी, जी हां, आप देखो क्या वर्ड इस्तेमाल किया गया है, शेमलेसली प्रोटेक्टिंग बीएसपी एमएलए, ये बहुजन समाज पार्टी के थ्रू टिकट से आए थे एमएलए mukhtar ansari. तो यहां पर जो प्रोटेक्शन दिया जा रहा है पंजाब सरकार के द्वारा mukhtar ansari को, ये पूरी तरह से गलत है। यहां पर पंजाब सरकार जो प्रॉपर ट्रायल होना चाहिए था mukhtar ansari के ऊपर, ऐसा वो नहीं होने दे रही है। स्पेशली 10 हीनियस केसेस हैं उसके ऊपर, चीटिंग, एक्सटॉर्शन, मर्डर, इस तरह के, जो कि इलाहाबाद जो हाई कोर्ट है उसमें चलना है। अभी अगर आप देखो तो पंजाब के अंदर जो रोपड़ जेल है, रूपनगर डिस्ट्रिक्ट जेल, इसको रोपड़ जेल कहते हैं, वहां पर यह बंद है। Exam पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना, रोपड़ में वेटलैंड भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर अक्टूबर 2020 में एक और चीज हुआ था। बेसिकली क्या है कि जो mukhtar ansari है उसके ऊपर 2005 का एक मर्डर केस है वो भी चल रहा था, की कॉन्स्पिरेटर था उसके अंदर कृष्णानंद का मर्डर हुआ था। तो उसकी वाइफ ने 2020 में अक्टूबर 2020 में प्रियंका गांधी जो वाड्रा हैं उनको एक पत्र लिखा था उसकी वाइफ ने, ये कहा था कि 2005 में यहां पर जो मर्डर किया गया था mukhtar ansari का, सॉरी mukhtar ansari के द्वारा उसके पति का जो मर्डर किया गया था उसको लेकर जो है आपका केसेस वगैरह होना है, आप उसको जस्टिस नहीं दिला रहे हो, पंजाब के अंदर आपकी सरकार है, आप उसको प्लीज यूपी ट्रांसफर करिए, ऐसा पत्र वगैरह लिखा गया था। लेकिन मैं आपको एक बता दूं कि दिल्ली कोर्ट के अंदर, दिल्ली में एक स्पेशल कोर्ट ने उसको एक्विट कर दिया था, मतलब कि उसका जो दोषी है वो करार नहीं दिया गया था। 2019 में ऐसा केस आया था। लेकिन इसके अलावा अगर आप केसेस देखोगे mukhtar ansari के ऊपर तो यूपी के अंदर जो गाजीपुर है, मोहम्मद मोहम्मदाबाद पुलिस स्टेशन, वहां पर 38 केसेस हीनियस क्राइम से रिलेटेड हैं। ये 5 बार एमएलए रहा है, मैं आपको बताया, लखनऊ, गाजी, गाजीपुर, मऊ, हर जगह इसके केसेस आपको देखने को मिलेंगे। ज्यादातर केसेस में इसको माफी मिल चुकी है, मतलब ये दोषी नहीं करार दिया गया है, लेकिन अभी भी बहुत से ऐसे केसेस हैं हीनियस क्राइम से रिलेटेड जो कि अभी केसेस होना बाकी है। लेकिन यहां पर एक सबसे बड़ा प्रश्न आता है कि mukhtar ansari Punjab jail गया कैसे, ऐसा क्या हो गया था? तो देखिए, सबसे पहले क्या हुआ कि एक होमलैंड ग्रुप है, ये रियल एस्टेट की कंपनी है जो बिल्डिंग्स वगैरह बनाती है, पंजाब और दिल्ली एनसीआर में इसका काम है। उसके जो सीईओ हैं उन्होंने मोहाली के अंदर एक कंप्लेन दर्ज किया। इस कंप्लेन में यह बोला कि mukhtar ansari का मेरे पास कॉल आया था और उस mukhtar ansari, ansari ने बोला है कि मुझे 10 करोड़ रुपए दे दो, अदरवाइज तुम्हारी जो फैमिली है वो सुरक्षित नहीं रहेगी, अगर तुम अपनी फैमिली की सुरक्षा चाहते हो तो 10 करोड़ रुपए मुझे दे दो। मतलब एक्सटॉर्शन का केस था। और जो पर्सन ने, सीईओ ने लॉन्च किया था केस, उसने कहा कि मैंने कॉल को भी रिकॉर्ड कर लिया है। तो यहां पर क्या हुआ कि एफआईआर दर्ज कर दिया गया। उसके बाद क्या होता है कि एक होता है प्रोडक्शन वारंट, मतलब कि किसी कोर्ट ने बोला है, जारी कर दिया है प्रोडक्शन वारंट। इसमें क्या होता है कि वो पर्सन कहीं पर भी होगा तो उसको वहां से लाया जा सकता है दूसरे राज्य भी। तो यहां पर पंजाब की कोर्ट ने प्रोडक्शन वारंट बेसिकली दे दिया और जो पंजाब की पुलिस है वो यूपी में आकर, यूपी में वो बांदा में, बांदा में बंद था, बांदा की जेल में बंद था, वहां से पंजाब की सरकार उसको उठाकर पंजाब ले आई। और दो हज़ार नौ, दो हज़ार उन्नीस का ये केस है। तो तब से अगर आप देखोगे तो तब से यहां पर जो mukhtar ansari है वो पंजाब के अंदर बंद है। लेकिन यहां पर Uttar Pradesh सरकार काफी समय से कह रही है कि हमें Uttar Pradesh के अंदर उसके ऊपर कार्रवाई करनी है, केस चलाना है, आप यहां पर उसको ट्रांसफर कर दीजिए। लेकिन पंजाब सरकार क्या जस्टिफिकेशन दे रही है? पंजाब सरकार का यह कहना है कि अभी के लिए जो पैनल ऑफ डॉक्टर्स हैं उन्होंने मना किया है उसको लॉन्ग ट्रैवल के लिए, कि वो यहां पर जा नहीं सकता। जो पीजीआई है, हॉस्पिटल है आपका पंजाब में, उन्होंने बेड रेस्ट की सुझाव दिए हैं। 2019 में एक पैनल ने बोला था 3 डॉक्टर्स के सितंबर लास्ट ईयर में कि उसको रेस्ट करना चाहिए, लॉन्ग डिस्टेंस नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसको बैक पेन है, हाई शुगर लेवल है, मतलब कि मेडिकल ग्राउंड्स के जस्ट बेसिस पर उसको पंजाब सरकार जो है ट्रांसफर नहीं कर रही है। तो अब इन सारी चीजों को देखते हुए जो उत्तर प्रदेश सरकार है उसको लगा कि अब ट्रांसफर तो कर नहीं रही है, तो आर्टिकल 32 का मदद लिया। अब देखिए यहां पर क्या हुआ है कि उत्तर प्रदेश आर्टिकल 32 की मदद ले रही है। यूजुअली कभी आप सुनोगे नहीं ऐसा कि कोई राज्य, कोई सरकार आर्टिकल 32 का मदद लेती है, क्योंकि आर्टिकल 32 क्या है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। अगर कोई सिटीजन है उसको जस्टिस नहीं मिल रहा है, फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन हो रहा है, कोई जस्टिस नहीं मिल रहा है, तो वो डायरेक्टली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। तो यहां पर सिटीजन्स जाते हैं, तो यूपी चला गया इसके अंदर इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में। तो यहां पर पंजाब ने ऑब्जेक्शन कर दिया। पंजाब ने यह कहा कि आर्टिकल 32 को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट है वो एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। अगर सुप्रीम कोर्ट इसको एक्सेप्ट करता है तो ये एक पेंडोरास बॉक्स खोल देगा, मतलब कि हर एक राज्य जो है वो आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जाने लग जाएगा, जो कि गलत होगा, ऐसा पंजाब सरकार का कहना था। लेकिन यूपी सरकार का कहना था कि जिस तरह से पिछले कुछ समय से चेन ऑफ इवेंट्स हुए हैं, क्रोनोलॉजी हुई है, ऐसा लगता है कि mukhtar ansari को पूरे प्लानिंग के तौर पर यूपी से शिफ्ट कर दिया गया पंजाब में और अब उसको यहां पर वापस नहीं भेजा जा रहा है, ऐसा यूपी सरकार का कहना था। और इन सारी चीजों को देखते हुए फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि फेयर ट्रायल को देखते हुए आर्टिकल 21 में जो राइट टू लाइफ, लिबर्टी, इन सारी चीजों को देखते हुए जो राज्य है उसका रोल सिर्फ, सिर्फ जो है इंटरेस्ट, सभी के इंटरेस्ट को बचाना है, जैसे अक्यूज्ड हो, प्रोसिक्यूशन हो, विक्टिम हो, हर कोई पर्सन के उसके इंटरेस्ट को बचाना है। तो यहां पर जो राज्य है वो भी आर्टिकल 32 के तहत फाइल कर सकता है पिटीशन। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया है अभी इस वाले केस में, यहां पर जो राज्य है वो जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर आर्टिकल 32 के तहत। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह नहीं बोला, सुप्रीम कोर्ट का इस पर कोई जजमेंट नहीं था कि पंजाब सरकार क्या जानबूझकर ट्रांसफर नहीं कर रही है, ये पूरा एक अलग मामला है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में डेफिनेटली एक चीज बोला कि पंजाब ने जिस तरह से डिनाई किया है यूपी पुलिस को हैंडओवर करने से mukhtar ansari को, वो, वो काफी ज्यादा ट्रिवियल ग्राउंड्स पर किया गया, जैसे कि ऑर्डिनरी डिजीज हो गया, जैसे डायबिटीज हो गया, स्किन एलर्जी हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, ये सब कोई जो है मेन कारण नहीं होता है उसको ट्रांसफर नहीं करने का। तो यहां पर सुप्रीम कोर्ट का एक ऑब्जर्वेशन आया था इसको लेकर। बट आई होप कि इस वीडियो के आपको समझ में आ गया होगा सब कुछ कि mukhtar ansari का बेसिकली पूरा मामला क्या चल रहा है, अभी तक पंजाब में क्यों था और अब फाइनली जाकर उसको यूपी लाया जाएगा और इलाहाबाद जो हाईकोर्ट वगैरह है उसमें जो भी केस उसका चलना है वो ट्रायल उसका चलेगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने देखा होगा हमारे फंडामेंटल राइट्स में कई सारे आर्टिकल्स हैं, राइट, जो है, तो यहां पर आपको बताना है कौन से आर्टिकल्स को गोल्डन ट्रायंगल कहते हैं। देखो ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन नहीं है, लेकिन गोल्डन ट्रायंगल का ट्रायंगल का सिंपल अर्थ ये होता है, ऐसा बताया जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि वो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं।
एक तरह से पूरी तरह से जो है प्रोटेक्शन देते हैं सिटीजन्स को। तो वो गोल्डन ट्रायंगल कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं इन चार ऑप्शन में से, इसका जो राइट आंसर है आपको पता है कहां पर मिलेगा, इंस्टाग्राम पर। और अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर और एक्सप्लेनेशन ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study I Q ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.